तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज का ये वीडियो जो है ना मोटिवेशन से भरपूर होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशनल चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं। नाम है Karmveer. 10th class के non hindi का चैप्टर नंबर 3 है। Karmveer किसे कहते हैं? जो कर्म का वीर हो, मतलब उसका सबसे बड़ा धर्म कर्म ही हो। अपने कर्म को वो सच्ची श्रद्धा और निष्ठा के साथ करे, उस व्यक्ति को कहते हैं हम लोग Karmveer. Karmveer के लिए कोई भी काम, कोई भी कर्म असंभव नहीं होता है। जो वो ठान लेते हैं वो करके दिखाते हैं। वो अपना लक्ष्य सेट कर लेते हैं कि हाँ मुझे इस लक्ष्य की प्राप्ति कर लेना है, और उसके प्रति कर्म करना स्टार्ट करते हैं। तब तक वो नहीं रुकते जब तक कि वो लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर लेते हैं। तो Karmveer के लिए कोई भी काम असंभव नहीं होता है। हर एक, हर वो काम जो ये ठान लेते हैं उसको करके ही छोड़ते हैं, कंप्लीट करके छोड़ते हैं, ठीक है ना। तो इस चैप्टर में जो कि एक कविता है, Karmveer नाम का ये कविता है जो कि Karmveer के ऊपर लिखा गया है। तो इसमें आप लोग जानेंगे कि Karmveer की क्या-क्या क्वालिटी होती है, Karmveer के अंदर क्या-क्या होना चाहिए, अगर हम Karmveer बनना चाहें तो कैसे बन सकते हैं, आखिर Karmveer की पहचान कैसे करें, ठीक है। तो चलिए स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को इस कविता को पढ़कर हर एक लाइन का मैं व्याख्या करती हूँ। मतलब कि क्या बोला जाता है उर्दू में, उर्दू में कहते हैं तशरीह करना, ठीक है ना। तो हर एक लाइन को पढ़कर मैं आप लोगों को समझाती हूँ। और याद रखिएगा, Karmveer नाम के इस कविता के जो रचनाकार है, आप बोल सकते हैं कवि है, वो है Ayodhya singh upadhyay हरिऔध। लंबा चौड़ा नाम है, बट उससे आप लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, नाम याद रखिएगा क्योंकि चैप्टर के साथ साथ राइटर का नाम याद रखना ज़रूरी होता है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है, इसीलिए। चलिए मैं बुक ले लेती हूँ हाथ में। कर्म के प्रति निष्ठा ही व्यक्ति की सफलता के, का निर्धारण करती है। आप अपने कर्म के प्रति कितना निष्ठा रखते हैं, यही आपकी सफलता का निर्धारण करती है। आप सफल होंगे कि नहीं, ये आपका कर्म बताएगा, आपके कर्म के प्रति निष्ठा बताएगी। तो जो Karmveer होते हैं ना, ये अपने कर्म के प्रति सच्ची निष्ठा और श्रद्धा रखते हैं, जिसके वजह से इनको सफलता प्राप्त होती है। बाधाएं व्यक्ति को निखारने का काम करती है। बाधाएं जो होती है ना, ज़िंदगी में रुकावटें आती हैं, वो व्यक्ति को निखारने का काम करती है। कविता बाधाओं से जूझते हुए उन कर्मशील लोगों की बात करती है जो सभ्यता संस्कृति का निर्माण करते हैं। ये जो कविता है, बाधाओं से जूझते हुए उन कर्मशील लोगों, उन Karmveer लोगों की बात करती है जो सभ्यता और संस्कृति का निर्माण करते हैं। चलिए स्टार्टिंग से मैं पढ़ती हूँ। देखिए, लिखे हैं Ayodhya singh upadhyay कि देखकर बाधा विविध बहु विघ्न घबराते नहीं, रह भरोसे भाग के दुख भोग पछताते नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि जो Karmveer लोग होते हैं ना, वो अलग-अलग प्रकार की बाधा को देखकर, यानी कि विविध प्रकार की, विविध का मतलब क्या, अलग अलग, विभिन्न प्रकार की, ठीक है ना। तो जो Karmveer लोग होते हैं वो अलग अलग प्रकार की बाधा को देखकर, विविध प्रकार की बाधा को देखकर घबराते नहीं हैं। वो भाग के भरोसे नहीं रहते हैं कि हाँ मेरे भाग में यही लिखा था तो यही हुआ, अच्छा लिखा रहेगा तो अच्छा होगा, बुरा लिखा रहेगा तो बुरा रहेगा। नहीं, Karmveer जो है ना ये अपने कर्म पर विश्वास करते हैं और कर्म करके ही अपने भाग्य को ये सुधार लेते हैं। अपने भाग्य को, अगर उनका भाग्य में मतलब दुख भी लिखा है ना, तो कर्म करके वो अपने भाग्य के दुख को सुख में परिवर्तित कर देते हैं। वो कभी भी भाग्य के भरोसे रख रहकर पछताते नहीं हैं। काम कितना ही कठिन हो किंतु उकताते नहीं, भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। बोला जा रहा है कि Karmveer के लिए काम कितना भी कठिन क्यों ना हो, लेकिन वो उकताते नहीं हैं। बहुत सारे लोगों को मैं देखी हूँ कि वो काम करते हैं और काम थोड़ा सा कठिन क्या दिखाई दिया, उकता जाते हैं और छोड़ देते हैं, काम कर वो काम ही नहीं करते हैं। लेकिन Karmveer जिस काम को ठान लेते हैं करने के लिए, वो काम करके ही दिखलाते हैं। भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। और जो Karmveer लोग होते हैं वो कभी भी भीड़ में अपने आप को चंचल नहीं दिखाते। बहुत सारे लोग जो होते हैं ना, दो चार लोग बैठे हुए हैं, मतलब सभा है या फिर भीड़ है, तो वहाँ पर अपने आप को बुद्धिमान दिखाने लगते हैं कि हाँ मैं बुद्धिमान हूँ, अक्लमंद हूँ। लेकिन Karmveer अपने आप को जतलाते नहीं हैं, दिखलाते नहीं हैं कि मैं बुद्धिमान हूँ, ठीक है। हो गए एक आन में उनके बुरे दिन भी भले, सब जगह सब काल में वही मिले फले फूले। बोला जा रहा है कि Karmveer के अंदर इतनी ज़्यादा सहन शक्ति होती है ना कि इनके एक आन में भी इनके बुरे दिन भी भले हो जाते हैं। ये कर्म के प्रति इतना सच्चा सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखते हैं और ये कर्म से ही अपने बुरे दिन को भले दिन में बदल लेते हैं। इनके अंदर सहन शक्ति बहुत ज़्यादा होती है और इसी वजह से ये सभी काल में फले फूले हुए मिलते हैं। आज करना है जिसे करते उसे है आज ही, सोचते कहते हैं जो कुछ कर दिखाते हैं वही। बोल रहे हैं, यहाँ पर बोला जा रहा है, Ayodhya singh upadhyay बोल रहे हैं कि Karmveer जो होते हैं ना, उनको जो काम आज करना रहता है उसे आज ही करके दिखाते हैं। सोचते हैं, जो कुछ भी वो करते हैं, जो कुछ भी प्लान करते हैं उसके उसे करके ही दिखाते हैं। बहुत सारे लोग जो होते हैं ना, सिर्फ सोच लेते हैं कि हाँ मुझे आज ये कर लेना, लेकिन करते नहीं हैं। दो तीन दिन बीत जाता है लेकिन वो काम हो ही नहीं पाता है। लेकिन Karmveer का जो पहचान है वो ये है कि Karmveer जो कुछ भी सोचते हैं, जो कुछ भी कहते हैं वो करके दिखाते हैं। जो उन्हें आज करना रहता है उसे आज ही करके दिखाते हैं। मानते जी की है, सुनते हैं सदा सबकी कही, जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप ही। बोला जा रहा है कि सुनते हैं सभी लोगों की, मतलब बहुत सारे लोग होते हैं जो कि फ्री एडवाइस देना पसंद करते हैं, तो Karmveer लोग जो होते हैं ना वो फ्री एडवाइस को लेते हैं, मतलब दूसरे लोगों की बातों को सुनते हैं, सबकी कही को सुनते हैं, मतलब सबका कहना सुनते हैं, लेकिन करते हैं अपने जी की, मतलब उनका जो मन चाहे वही करते हैं। जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप ही, मतलब ये Karmveer होते हैं ना, ये किसी के भरोसे नहीं बैठे रहते हैं, ये अपने अपनी मदद खुद से ही कर लेते हैं, अपने आप से ही खुद की मदद कर लेते हैं, ये किसी के भरोसे नहीं, किसी पर डिपेंड नहीं रहते हैं। भूल कर वे दूसरों का मुंह कभी तकते नहीं, कौन ऐसा काम है वे कर जिसे सकते नहीं। बोला जा रहा है कि भूल कर भी ये जो Karmveer लोग हैं वो दूसरों का मुंह नहीं तकते हैं कि वो आएगा तो काम स्टार्ट होगा, ये किसी दूसरे पर डिपेंड नहीं रहते हैं। कौन ऐसा काम है जिसे Karmveer नहीं कर सकते हैं? हर काम Karmveer के लिए पॉसिबल है, संभव है। ये हर काम करके दिखलाते हैं, जो ये काम ठान लेंगे वो करके ही दिखलाएंगे। कौन ऐसा काम है जिसे Karmveer कर सकते हैं नहीं? जो कभी अपने समय को यूं बिताते हैं नहीं, काम करने की जगह बातें बनाते हैं नहीं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो व्यक्ति अपने समय को यूँ फिजूल में खर्च नहीं करता है, जो व्यक्ति अपने समय को यूँ फालतू में नहीं बिताता है, जो व्यक्ति काम करने की जगह बातें नहीं करता है, वो उसके अंदर समझिए कि Karmveer की गुण है। मतलब Karmveer की पहचान ही यही है कि Karmveer कभी भी अपने समय को फिजूल खर्च नहीं करते हैं। वो जो है ना, काम करने की जगह बातें नहीं करते हैं, बातें नहीं बनाते हैं, वो अपने कर्म में, कर्म के प्रति अग्रसर रहते हैं। ठीक है ना, ये Karmveer की पहचान है। पहचान बताई जा रही है कि अगर आपके अंदर Karmveer, अगर आपको Karmveer बनना है तो आपके अंदर कौन-कौन सी विशेषताएं होनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, कौन-कौन सा गुण होना चाहिए। तो ये स्टार्टिंग से जो भी गुण बताया जा रहा है वो आपके अंदर होना चाहिए अगर आप Karmveer बनना चाहते हैं तो। तो समय जो है ना यूँ फिजूल नहीं करते हैं Karmveer, और काम करने की जगह बातें नहीं बनाते हैं। आजकल करते हुए जो दिन गवाते हैं नहीं, यत्न करने में कभी जो जी चुराते हैं नहीं। आजकल करते हुए जो व्यक्ति दिन नहीं गवाते हैं, बहुत सारे लोगों को मैं देखी हूँ कि आज कर लेंगे, कल कर लेंगे ये काम, परसों कर लेंगे, और इस तरह करते करते बहुत ज़्यादा दिन गवा देते हैं। लेकिन ये जो Karmveer लोग होते हैं ना, ये आजकल करते हुए कभी भी दिन नहीं गवाते हैं। जो काम इनको आज करना है उसे आज ही करके ख़त्म करते हैं। बात है वो कौन, यत्न करने में कभी जो जी चुराते हैं नहीं, यानी कि ये प्रयत्न करने में कभी भी, प्रयास करने में कभी भी जी नहीं चुराते हैं। बहुत सारे लोग कामचोर होते हैं, देह चोर होते हैं, काम करने की वजह से देह चुरा लेते हैं, यानी कि शरीर मतलब अपने आप को वहाँ पर प्रेजेंट नहीं करते, उपस्थित नहीं करते हैं कि हमें काम करना पड़ेगा। लेकिन ये जो Karmveer होते हैं ये प्रयत्न करने में, प्रयास करने में कभी भी जी नहीं चुराते हैं। बात है वो कौन जो होती नहीं उनके किए, वे नमूना आप बन जाते हैं औरों के लिए। बोला जा रहा है कि वो कौन सी बात है जो कि Karmveer के किए बिना नहीं होती है। जो भी बात Karmveer बोल देते हैं, अपने मुंह से निकाल देते हैं, जो भी ये सोचते हैं, जो भी कहते हैं, वो करके दिखलाते हैं, और इनका कर्म ही इनके सफलता का निर्धारण करती है। और इसी वजह से ये नमूना, मतलब दूसरे लोगों के लिए, औरों के लिए ये नमूना बन जाते हैं।
ये इन Karmveer को देखकर दूसरे लोग मोटिवेट होते हैं, उत्साहित होते हैं, आप बोल सकते हैं उत्तेजित होते हैं, प्रोत्साहित होते हैं। तो ये दूसरे लोगों के लिए नमूना बन जाते हैं अपने कर्म के वजह से। चिलचिलाती धूप को जो चांदनी देवे बना, काम पड़ने पर करे जो शेर का भी सामना। बोला जा रहा है कि जो व्यक्ति चिलचिलाती धूप को भी चांदनी देवे बना, यानी कि जो चिलचिलाती धूप को भी चांदनी बना दे और काम पड़ने पर जो शेर का भी सामना करे, वही इंसान Karmveer कहलाता है। जो कि हंस हंस के चबा लेते हैं लोहे का चना, है कठिन कुछ भी नहीं जिनके है जी में यह ठना। बोला जा रहा है कि जो व्यक्ति हंस हंस के लोहे का चना चबा लेते हैं और जिनके जी में ये ठना हुआ है कि किसी भी परिस्थिति में इस कर्म को हमको कंप्लीट कर लेना है, यानी कि किसी भी परिस्थिति में इस काम को हमें पूरा करके ही छोड़ना है, वही व्यक्ति Karmveer कहलाता है। कोस किन कोस कितने ही चले पर वे कभी थकते नहीं, कौन सी है गांठ जिसे खोल वे सकते नहीं। बोला जा रहा है कि कितना भी कोस क्यों ना चल ले Karmveer, वो कभी थकते नहीं हैं। और कौन सी वो गांठ है जिसे वो खोल सकते हैं नहीं, मतलब कौन सा वो काम है जिसे Karmveer नहीं कर सकते हैं। हर काम Karmveer के लिए संभव है। वही बोला जा रहा है कि Karmveer कितना भी कोस क्यों ना चल ले, वो कभी थकते नहीं हैं। और कौन सी वो गांठ है जिसे वो खोल सकते हैं नहीं, मतलब कौन सा वो काम है जिसे वो नहीं कर सकते, हर काम कर सकते हैं Karmveer. आगे देखिए लिखा गया है कि काम को आरंभ करके यूं नहीं जो छोड़ते, सामना करके नहीं जो भूल कर मुंह मोड़ते। बोला जा रहा है कि जो व्यक्ति काम को स्टार्ट करके, काम की शुरुआत करके यूं ही नहीं छोड़ देता है और सामना करके सामना करके नहीं जो भूल कर मुंह मोड़ते। देखिए यहाँ पर अच्छे से समझिए, जो व्यक्ति काम को स्टार्ट करके छोड़ता नहीं है और सामना करके जो भूल कर मुंह मोड़ता नहीं है, मतलब एक बार आप जंग के मैदान में उतर गए तो फिर अब उसमें आप जिंदा रहिए या फिर मरिए, लेकिन जंग के मैदान में ही आपको खड़े रहना है। मतलब ये कि Karmveer जो होते हैं ना, जब एक बार किसी का सामना कर लेते हैं तो भूल कर भी कभी मुंह नहीं मोड़ते हैं, तब तक कि जब तक कि वो काम को कर ना ले। मतलब एक बार वो जंग के मैदान में उतर गए, एक बार वो काम करना स्टार्ट किए तो अब उसको ख़त्म करके ही छोड़ते हैं, जब तक वो काम कंप्लीट नहीं हो जाए तब तक वो मुंह नहीं मोड़ते हैं। जो गगन के फूल बातों से वृथा नहीं तोड़ते, संपदा मन से करोड़ों की नहीं जो जोड़ते। बोला जा रहा है कि गगन यानी कि आसमान के जो फूल होते हैं ना, उसको Karmveer बातों से नहीं तोड़ते, मतलब ये बातों से नहीं जीतते हैं, ये कर्म से जीतते हैं। ये अपने लक्ष्य की प्राप्ति बातों से नहीं करते और कोई भी इंसान बातों से लक्ष्य की प्राप्ति नहीं करता है। आसमान का जो फूल है यानी कि इनका जो लक्ष्य है वो बातों से नहीं लक्ष्य की प्राप्ति करते हैं, ये अपने कर्म से करते हैं। ये इनका लक्ष्य सेलेक्ट, मतलब ये अपना लक्ष्य सेलेक्ट कर लेते हैं कि हाँ मुझे इस लक्ष्य की प्राप्ति कर लेना है और उसके प्रति कर्म करना स्टार्ट करते हैं और कर्म से ही क्या करते हैं, अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हैं, यानी कि फूल को तोड़ते हैं। बन गया हीरा उन्हीं के हाथ से है कार्बन, कांच को करके दिखा देते हैं वे उज्जवल रतन। बोला जा रहा है कि Karmveer के हाथ में अगर कार्बन भी आ जाए ना तो वो हीरा के समान होता है, मतलब कार्बन को भी वो हीरा में तब्दील कर सकते हैं, उनके अंदर इतना गुण पाया जाता है। उनके हाथ में अगर कांच भी आ गया तो वो उज्जवल रतन बना सकते हैं, मतलब कांच को भी वो चमकदार पत्थर, चमकदार रतन बना सकते हैं, ठीक है ना। Karmveer के अंदर इतना गुण पाया जाता है। पर्वतों को काट कर सड़कें बना देते हैं वे, सैकड़ों मरुभूमि में नदियां बहा देते हैं वे। बोला जा रहा है कि पर्वतों को काट कर Karmveer जो है ना, उनके लिए कोई भी काम असंभव नहीं होता है। ये तो मैं आप लोग को बहुत बार अभी बता भी चुकी हूँ। <laughs> तो बोला जा रहा है कि पर्वतों को काट कर Karmveer जो होते हैं वो पर्वतों को काट कर सड़कें बना देते हैं, सैकड़ों मरुभूमि में नदियाँ बहा देते हैं वो, मतलब सैकड़ों मरुभूमि क्यों ना हो वो उसमें से नदियाँ बहा देते हैं। गर्भ में जलराशि के बेड़ा चला देते हैं वे, जंगलों में भी महामंगल रचा देते हैं वो। कितना भी जल राशि के गर्भ में भी वो बेड़ा चला देते हैं, मतलब कितना भी मुश्किल काम क्यों ना हो उसमें से कोई ना कोई रास्ता निकाल लेते हैं, ठीक है। अपने कर्म से ही वो जीतते हैं, सफलता प्राप्त करते हैं। जंगलों में भी महामंगल रचा देते हैं वे, ठीक है। भेद नवतल का उन्होंने है बहुत बतला दिया है, उन्होंने ही निकाली तार की सारी क्रिया। बोला जा रहा है कि इस दुनिया में जितने भी नए नए टेक्निक्स आए हैं, नए नए सिस्टम, वो सब किसका किया धरा है, ये सब का भेद किसने बताया है? Karmveer. पहले के ज़माने में लोग जो है ना पत्थरों पर लिखा करते थे, काट काट कर लिखा जाता था, फिर कलम और दवात आया, मोर का पंख से लिखा जाता था दवात से। तो इस टेक्निक, इसका भेद किसने बताया? Karmveer. Karmveer ने सोचा, सोचिए ना, दवात और वो कलम जो है, मतलब वो तो मोर का पंख लिया जाता था, लेकिन ये सबको बनाते समय Karmveer बहुत बार फेल हुए होंगे। दवात और मोर के पंख से लिखा जाता था, फिर कलम आया, मार्कर आया, तो इस कलम या फिर मार्कर को बनाते समय Karmveer क्या फेल नहीं हुए होंगे, असफल नहीं हुए होंगे? बिल्कुल हुए होंगे, वो बार बार फेल हुए होंगे, लेकिन वो उकताए नहीं, उगे नहीं, बल्कि वो प्रयास करते रहे, कर्म करते रहे और आखिरकार उन्होंने कलम बना ही दिया, मार्कर बना ही दिया। अब तो नया सिस्टम आ गया है, स्क्रीन टच पेन, मतलब कि मोबाइल पर चलाने वाला एक अलग अलग ही कलम आ रहा है। तो ये जो नए नए टेक्निक्स है, नए नए सिस्टम, इसका भेद कौन बताता है? Karmveer. और Karmveer के कार्यों में बहुत बार रुकावट आती है, लेकिन वो उकताते नहीं हैं, वो कर्म करते रहते हैं, बार बार प्रयास करते ही रहते हैं और यही प्रयास है कि वो एक न एक दिन सफल होते हैं, ठीक है ना। तो ये जितने भी नए नए सिस्टम हैं, इसको बनाते समय बोर्ड हो गया या फिर जो नए नए टेक्निक्स है, इसको बनाते समय Karmveer बार बार फेल हुए होंगे, लेकिन फिर भी वो उकताए नहीं, वो कर्म करते रहे, प्रयास करते रहे और वो सफल भी हुए। तो इससे हमें मोटिवेशन नहीं मिलता है कि हम भी जो काम कर रहे हैं उसमें बार बार रुकावटें आएंगी, लेकिन हमें उसे उगना नहीं चाहिए, हमें प्रयास करते रहना चाहिए, एक ना एक दिन सफलता ज़रूर मिलेगी। कार्यस्थल को वे कभी नहीं पूछते वह है कहाँ, कर दिखाते हैं असंभव को भी संभव वे वहाँ। बोला जा रहा है कि Karmveer कभी भी काम को नहीं ढूंढते हैं, काम की जगह को नहीं ढूंढते कि मुझे कोई काम मिल जाए, नहीं, ये जहाँ पर ही होते हैं ना वहीं पर काम करना स्टार्ट कर देते हैं। मतलब ये काम खुद क्रिएट करते हैं, खुद बनाते हैं, ये खुद कर्म करते हैं और ये असंभव काम को भी संभव बना देते हैं। जहाँ पर ये रहते हैं वहीं पर काम करना स्टार्ट कर देते हैं, ये कभी काम नहीं ढूंढते हैं। उलझने आकर उन्हें पड़ती है जितनी ही जहाँ, वे दिखाते हैं नया उत्साह उतनी ही वहाँ। बोला जा रहा है कि उलझने आकर उन्हें पड़ती है जितनी ही जहाँ, मतलब जहाँ पर जिस काम में इनको ज़्यादातर उलझने दिखाई देती है, ज़्यादातर रुकावटें दिखाई देती है ना, वे उतनी ही ज़्यादा उत्साह से उस काम को करते हैं। सोचते हैं कि किसी भी परिस्थिति में इस काम को कंप्लीट कर लेना है। मतलब जिस काम में सबसे ज़्यादा रुकावटें आती हैं उसी काम को करना Karmveer पसंद करते हैं और उत्साह के साथ उस काम को करते हैं। और इसी तरह हर इंसान को भी होना चाहिए। जिस काम में ज़्यादातर रुकावट आ रही है ना, परेशानी आ रही है, तो लोग उकता कर और छोड़ देते हैं, उस काम को नहीं करते हैं। जबकि हमें वैसे नहीं करना चाहिए। कितना भी रुकावट क्यों ना आ जाए काम में, लेकिन उसे, उस काम को हमें और भी उत्साह के साथ करना चाहिए कि देखते हैं कितना रुकावट आता है, लेकिन इस काम को तो हम कंप्लीट करके ही रहेंगे। इस तरह हर व्यक्ति को होना चाहिए। आगे देखिए लिखा गया है कि डाल देते हैं विरोधी सैकड़ों ही अड़चने, वे जगह से काम अपना ठीक करके ही टले। बोला जा रहा है कि Karmveer लोग जो होते हैं ना, Karmveer का जो कर्म है, काम, उसमें जो विरोधी लोग होते हैं, यानी कि जो लोग उनका विरोध करते हैं, विरोधी लोग सैकड़ों अड़चने डाल देते हैं, सैकड़ों रुकावटें क्रिएट कर देते हैं Karmveer के कामों में, लेकिन Karmveer अपने काम को करके ही टलते हैं, चाहे कितना भी विरोध क्यों ना हो, दुश्मन कितना भी विरोध कर ले, कितना भी अड़चने, कितना भी रुकावटें क्यों ना आ जाए, लेकिन फिर भी Karmveer डटे रहते हैं और अपने कर्म को कंप्लीट करके ही वहाँ से टलते हैं, यानी कि अपने काम को पूरा करके ही वहाँ से निकलते हैं। और इसी तरह हर इंसान को होना चाहिए। अगर आपको पता है कि हाँ हम सच्चा और अच्छा कर्म कर रहे हैं, तो विरोधी जो लोग होते हैं, यानी कि आपके दुश्मन, आपके विरोध करने वाले, कितना भी विरोध करते रह जाएं, आपको अपना कर्म करते रहना है और अपने कर्म को करके ही टलना है वहाँ से। ठीक है, आगे देखिए, सब तरह से आज जितने देश हैं फूले फले, बुद्धि विधा धन विभव के हैं जहाँ डेरे डले। बोला जा रहा है कि जितने भी देश जो फूले फले हुए हैं, यानी कि विकसित है, उन देश में बुद्धि विधा धन विभव के डेरे डले हुए हैं, इसीलिए वो देश विकसित है। और जिस देश में Karmveer जैसे लोग रहें, बुद्धि विधा धन विभव रहे, इन सभी चीज़ों का डेरा डला हुआ रहे, वो देश को विकसित होने से कोई नहीं रोक सकता। वो देश हमेशा प्रगति करेगा, विकसित होगा। वे बनाने से उन्हीं के बन गए इतने भले, वे सभी ये हाथ से ऐसे सपूतों के पले। Karmveer सपूतों के पले होते हैं और वे हर काम क्रिएट करते हैं, वो उनके बनाने से भी मतलब बुरे दिन भी भले बन जाते हैं। लोग जब ऐसे समय पाकर जन्म लेंगे कभी, देश की और जाति की होगी भलाई भी तभी।
ये जो Karmveer लोग होते हैं ना, दूसरों की भी मदद करते हैं, अपने काम अपने कर्म को तो करते ही हैं, यहाँ तक कि ये दूसरे लोगों को, जो दीन लोग होते हैं, गरीब लोग, उनकी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। तो वही बोला जा रहा है कि लोग जब ऐसे समय पाकर जन्म लेंगे कभी, यानी कि जब इस तरह के Karmveer जन्म लेंगे ना जिस देश में, उस देश की भलाई होगी। मतलब उस देश में जितने भी गरीब लोग हैं ना, उनकी भलाई होगी। गरीब मतलब बिना खाए जो है ना सोएगा नहीं, भरपेट। ये जो Karmveer होते हैं हमेशा गरीबों की मदद करते हैं, दान करते रहते हैं, खिलाते पिलाते रहते हैं, और जो पिछड़े जाति के लोग होते हैं इनकी हमेशा हेल्प करते रहते हैं। तो देश की और जाति की होगी भलाई तभी, यानी कि जितने भी देश के गरीब लोग हैं, पिछड़े जाति के लोग हैं, अति पिछड़े जाति के लोग, उनकी भलाई तभी होगी जब इस तरह के Karmveer जन्म लेंगे और तभी देश का विकास होगा। ठीक है, और यहीं पर आप लोग का ये जो कविता है ये कंप्लीट हो जाता है। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा कि Karmveer के अंदर क्या-क्या विशेषताएं होती है। Karmveer की यही थी पहचान। ये सारी विशेषताएं जो इस कविता में आप लोगों को पढ़ने को मिली, समझने को मिली, ये सारी विशेषताएं Karmveer के अंदर होती है। और जिस इंसान के अंदर ये कर्म, ये कर्म होता है, इस तरह की विशेषताएं होती है, वही इंसान Karmveer कहलाता है। ठीक है ना। तो आप लोग भी Karmveer बनिए, अपने कर्म के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखिए, कर्म करते रहिए। ठीक है, मैं भी अपना कर्म कर रही हूँ आप लोग को पढ़ाने का। ठीक है, और आप लोग भी अपना कर्म कीजिए, दूसरों के पास शेयर कीजिए इस वीडियो को, जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, सभी लोगों के पास शेयर कर दीजिए, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। इतने, इतना मेहनत करने के बाद मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करती हूँ, छोटा सा रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग शेयर कर दीजिए। चैनल पर अगर आप लोग नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए। ठीक है, बस इतना ही। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में इस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ। ठीक है, तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।